हेलो दोस्तों नमस्कार, KP teacher academy में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम सीडीपी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का 30 क्वेश्चन ऐसा लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे नोटिफिकेशन के माध्यम वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली की ओर संकेत करती है। फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु। सेकेंड है विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। सेकंड है मूल्यांकन प्रक्रिया। थर्ड है कक्षा में प्रयुक्त होने वाली पाठ्य सामग्री। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली किसकी ओर संकेत करती है। तो बात करते हैं यहाँ पे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में महत्वपूर्ण पाठ्यचर्या का विशेष महत्व है। पाठ्यचर्या विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम होता है जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। इसलिए पाठ्यक्रम इस प्रकार संवर्धन किया जाना चाहिए जिससे कि बच्चों के चहुमुखी विकास का अवसर उपलब्ध हो सके। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। फर्स्ट ऑप्शन है शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के सिद्धांतों पर, सेकंड है शिक्षण पद्धतियों के सिद्धांतों पर, थर्ड है विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर, फोर्थ है शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पर। तो क्वेश्चन बोला है कि निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप पर आधारित होती है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर निचली कक्षा में शिक्षण की खेल पद्धति अपनाने से बच्चों में सक्रियता बढ़ती है और उनका मानसिक व शारीरिक विकास होता है। शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें, नोटिफिकेशन आती वीडियो मिलती रहेंगी। थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। एक बच्चा अतीत की समान परिस्थितियों में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, यह किससे संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है सीखने का सदृशता नियम, सेकंड है सीखने का प्रभाव नियम, थर्ड है सीखने की प्रक्रिया का आवृत्तीय नियम, फोर्थ है सीखने का तत्परता नियम। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन बोला रहा है कि एक बच्चा है अतीत की समान परिस्थितियों में सीखी गई या की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई परिस्थितियों के प्रति अनुक्रिया करता है, तो यह किससे संबंधित है? इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे कि बात करते हैं कि सीखने का प्रभाव नियम अतीत की समान परिस्थितियों में भी की गई अनुक्रिया के आधार पर नई स्थिति के अनुक्रिया या प्रति अनुक्रिया करता है। तो आंसर है करेक्ट इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड, सीखने का प्रभाव।
टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है मानक विकार, सेकंड है गणितीय विकार, थर्ड है पठन विकार, फोर्थ है व्यवहार संबंधी विकार। तो क्वेश्चन बोला गया डिसलेक्सिया किससे संबंधित है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, डिसलेक्सिया एक अधिगम विकलांगता है जिसका प्रकटीकरण मुख्य रूप से वाणी व लिखित परीक्षा या सॉरी लिखित भाषा के सदृश अंकन की कठिनाइयों के द्वारा के रूप में होता है। विशेष तौर पर मनुष्य निर्मित लेखन प्रणाली को पढ़ने में समस्या महसूस होती है। यह मुख्यतः पठन विकार होता है। तो आंसर है करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा पठन विकार से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है अन्य सामान्य बच्चों के साथ, सेकंड है विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए विकसित पद्धतियों द्वारा, थर्ड है विशेष विद्यालयों में, फोर्थ है विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा। जैसे यहाँ क्वेश्चन बोला जा रहा है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। तो जैसे कि हम बात करते हैं कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को अन्य सामान्य बच्चों के साथ शिक्षा उपलब्ध करानी चाहिए, क्योंकि इनके विकास के लिए विद्यालय के वातावरण और शिक्षकों का इनके प्रति व्यवहार भी सुधारना चाहिए और मानसिक रूप से पिछड़े छात्रों पर शिक्षकों का विशेष ध्यान देना चाहिए। तो आंसर है करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए के प्रति सचेत होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है अलग अलग विद्यार्थियों में तुलना करना, सेकंड है विद्यार्थियों को बुद्धिमान या औसत विद्यार्थियों की उपाधि देना, थर्ड है शैक्षिक और सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थी के सीखने के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए विधिवत तरीकों का प्रयोग करना, फोर्थ है प्रतिपुष्टि या फीडबैक देने के लिए तकनीकी भाषा का प्रयोग करना। तो जैसे कि हम क्वेश्चन बोला कि आकलन उपयोग के लिए रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए किसकी ओर प्रति संचेत करता है। तो जैसे कि हम बात करते हैं शिक्षक द्वारा आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए विद्यार्थियों को बुद्धिमान और औसत विद्यार्थी की उपाधि देते समय सचेत रहना चाहिए, अन्यथा बालकों में निराशा उत्पन्न हो सकती है। तो आंसर या करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है सृजनात्मक विचार, सेकंड है दूसरों के साथ झगड़ना, थर्ड है अभिव्यक्ति में नवीनता, फोर्थ है जिज्ञासा। तो क्वेश्चन बोला है कि प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं प्रतिभाशाली बालक में जिज्ञासा, अभिव्यक्ति की नवीनता और सृजनात्मकता जैसे विचार होते हैं। जैसे बालक विद्यालय स्तर पर उच्च स्थान प्राप्त करता है और किसी विशेष क्षेत्र में होता है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करेंगे कि यहाँ पे दूसरों के साथ झगड़ना हमारा नहीं होता, प्रतिभाशाली बच्चे की ओर संकेत करता है। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय को जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है प्याजे, सेकंड है पावलोव, थर्ड है कोहलबर्ग, फोर्थ है स्किनर। तो क्वेश्चन बोला है कि बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ सृजन करते हैं, तो इससे का श्रेय किसकी ओर जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं जिन प्याजे के एक मनोवैज्ञानिक के द्वारा बताया गया है कि उन्होंने जिन विचारों का प्रतिपादन किया या उन्होंने बताया कि मानसिक और संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, उन्होंने बच्चों को दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते देखा है। तो आंसर क्या करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारे प्याजे, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृतिका अक्सर घर में ज्यादा बात नहीं करती लेकिन विद्यालय में वह काफी बात करती है, यह दर्शाता है कि फर्स्ट ऑप्शन है विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने का अवसर देता है। सेकंड है शिक्षकों की यह मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बातें करें। थर्ड है कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है। फोर्थ है उसके घर विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। जैसे अभी क्वेश्चन बोला रहा है कि एक छात्रा है कृतिका अक्सर घर पर बात नहीं करती है, लेकिन इसे उठाएंगे यहां से, बात नहीं करती है लेकिन क्या विद्यालय में काफी बात करती है, तो यह किसकी ओर दर्शा रहे हैं, संकेत कर रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है, तो आंसर करेक्ट हो इसका हमारा फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबंध है? फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षा समाजशास्त्र, सेकंड है सामाजिक दर्शन, थर्ड है मीडिया मनोविज्ञान, फोर्थ है शिक्षा मनोविज्ञान। जैसे क्वेश्चन बुलाया कि एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमता को समझने का प्रयास करना चाहिए, कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य से संबंधित है, इस प्रकार से क्वेश्चन को पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत शिक्षण अधिगम, स्मृति, अभिप्रेरणा, संवेग, चरित्र विकास और अभिवृद्धि विकास, व्यक्तित्व सृजनात्मक रुचि आदि का अध्ययन किया जाता है। इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर है करेक्ट होगा हमारा फोर्थ, शिक्षा मनोविज्ञान। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा। फर्स्ट ऑप्शन है शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है। सेकंड है पिछले सीखे हुए को नए अधिगम से अलग करती है। थर्ड है शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के योग्य बनाती है। फोर्थ है शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। जैसे क्वेश्चन बुलाया कि सीखने की जो प्रक्रिया है अभिप्रेरणा किसकी ओर होता है या होती है। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे अभिप्रेरणा का सामान्य अर्थ है किसी कार्य को करने के लिए प्रोत्साहित होना। यह एक प्रक्रिया है जिसमें सीखने वाले की आंतरिक ऊर्जाएं व आवश्यकताएं व्यक्ति के पर्यावरण में उपस्थित विभिन्न आदर्शमुख लक्ष्यों की ओर निर्देशित होती हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो अभिप्रेरणा शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है। तो आंसर है करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सीखना समृद्ध हो सकता है यदि, फर्स्ट ऑप्शन है वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतःक्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। सेकंड है कक्षा में अधिक से अधिक शिक्षण सामग्री का प्रयोग किया जाए। थर्ड है शिक्षक विभिन्न प्रकार के व्याख्यान और स्पष्टीकरण का प्रयोग करे। फोर्थ है कक्षा में आवधिक परीक्षाओं पर अपेक्षित ध्यान दिया जाए। तो जैसे यहाँ पे बात की जा रही है कि सीखना समृद्ध हो सकता है यदि, तो यहाँ पे बात करते हैं सीखना जीवन की एक मूल प्रक्रिया होती है। यदि कक्षा में छात्रों को बेहतर तरीके से तभी सीखा सकता है जब उसके समक्ष वास्तविक दुनिया से उदाहरणों को कक्षा में लाया जाए और एक शिक्षक को अपने छात्रों के उत्तम ढंग से सीखने के लिए पुरस्कार, सफलता, उत्साह आदि कारकों का प्रयोग करके भी छात्रों की सीखने की प्रक्रिया को सुगम बना सकता है। तो आंसर है करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट हो जाएगा, वास्तविक दुनिया से उदाहरण को कक्षा में लाया जाए और जिसमें विद्यार्थी एक दूसरे से अंतर्क्रिया करें और शिक्षक उस प्रक्रिया को सुगम बनाए। फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ में। निम्न में से कौन सा या कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। सेकंड है सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है। थर्ड है सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है। फोर्थ है अनअधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है। तो जैसे क्वेश्चन बुलाया है कि निम्न में से कौन सा कथन है जो सीखने की प्रक्रिया को विशेषता नहीं मानना चाहिए, तो नहीं मानना चाहिए, क्वेश्चन नेगेटिव में पूछ रहा है तो आंसर हमें इसी के अकॉर्डिंग देना होगा। तो जैसे कि अभी बात करते हैं सीखना एक ऐसी व्यापक प्रक्रिया है जो लक्ष्योन्मुखी होती है और जीवन पर्यंत चलती रहती है। यह आवश्यक नहीं है कि शैक्षिक संस्थान में ही अधिगम प्राप्त किया जाए, समाज में रहते हुए भी घर, पास पड़ोस में प्रवेश और अन्य औपचारिक संस्थानों में भी अधिगम प्रक्रिया संभव है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर या करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे फर्स्ट। क्यों जाएगा? क्योंकि शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान नहीं है जहां अधिगम प्राप्त हो या सीखा जाए। संस्थानों में नहीं सीखकर जैसे कि बच्चा घर, पाड़ पड़ोस, आसपास में वातावरण से सीख सकता है। तो आंसर क्वेश्चन का अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारा फर्स्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी, फर्स्ट ऑप्शन है को निचले स्तर के कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए। सेकंड है कि माता पिता और मित्रों द्वारा उसे दैनिक कार्यों को करने में सहायता की जानी चाहिए। थर्ड है के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए। फोर्थ है के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। जैसे क्वेश्चन बुलाया कि पांचवी कक्षा में दृष्टिबाधित विद्यार्थी हैं तो उसके साथ किस प्रकार से कार्य करना चाहिए शिक्षक को। जैसे क्वेश्चन बात की जा रही है तो बात करते हैं यहाँ पे कि कक्षा में प्रत्येक के साथ समान व्यवहार किया जाना चाहिए। कक्षा में यदि कोई दृष्टिबाधित छात्र है तो उसके साथ भी सामान्य छात्रों जैसा व्यवहार किया जाना चाहिए, क्योंकि दृष्टिबाधित छात्र देखने में असमर्थ होते हैं। अतः कक्षा में जो पढ़ाया जाता है उस विषय की सीडी, ऑडियो, कैसेट आदि उन्हें सहायता स्वरूप उपलब्ध कराई जानी चाहिए ताकि वह उसकी मदद से विषय वस्तु एवं तथ्यों को भली भांति समझ सके। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा थर्ड, के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किससे संबंधित किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेष मानना चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन है पढ़ने की उत्सुकता, सेकंड है धैर्य और दृढ़ता, थर्ड है शिक्षा पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, फोर्थ है अतिमानक भाषा में पढ़ने में दक्षता। तो क्वेश्चन बुलाया है कि प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक को किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता माननी चाहिए? क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं यहाँ पे, विद्यालय में सभी छात्र एक जैसे नहीं होते हैं, कुछ जल्दी बातों को ग्रहण कर लेते हैं और कुछ देर में सीखते हैं, इसलिए सभी छात्रों को समान रूप से आगे बढ़ने के लिए शिक्षक में धैर्य और दृढ़ता होना आवश्यक है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे धैर्य और दृढ़ता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं में विषय में चिंतन प्रारंभ करता है। फर्स्ट ऑप्शन है संवेदी प्रेरक अवस्था, सेकंड है औपचारिक संकेत अवस्था, थर्ड है पूर्व संकेत अवस्था, फोर्थ है मूर्त संकेत अवस्था। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं और घटनाओं में अंतर या चिंतन प्रारंभ करना करता है। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे कि बालकों में बुद्धि के क्रमिक विकास को जिन प्याजे के द्वारा चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है, जैसे कि इंद्रियगामक अवस्था जो कि जन्म से 2 वर्ष की होती है, पूर्व सक्रिय अवस्था जो कि जन्म से 2 वर्ष से 7 वर्ष की होती है, और मूर्व सक्रिय अवस्था 7 वर्ष से 11 वर्ष की होती है, और पूर्व सक्रिय अवस्था जो कि बालकों में वस्तुओं को पहचानने और उनका विविधीकरण करने और वर्गीकरण करने की क्षमता विकसित हो जाती है, उनका चिंतन व अधिक क्रमबद्ध एवं तर्कसंगत प्रारंभ कर देता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा फोर्थ, मूर्त सक्रिय अवस्था, फोर्थ आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को शेयर करते हैं साथ साथ में, लाइक करते हैं साथ साथ में। क्वेश्चन थोड़ा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे, पहले क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, एक शिक्षिका अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति देता है। कुछ शिक्षार्थी एक साथ बैठते हैं और चर्चा करते हैं या सामूहिक पठन करते हैं, कुछ चुपचाप बैठकर अपने आप पढ़ते हैं। एक अभिभावक को यह पसंद नहीं आता है। इस स्थिति से निपटने का निम्न में से कौन सा तरीका सबसे बेहतर हो सकता है? तो ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे। फर्स्ट है, अभिभावक को प्रधानाचार्य से शिक्षक की शिकायत करनी चाहिए। सेकंड है, अभिभावक को प्रधानाचार्य से अनुरोध करना चाहिए कि वे उनके बच्चों का अनुभाग बदल दें। थर्ड है, अभिभावक को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। फोर्थ है, अभिभावक को उस विद्यालय से अपने बच्चों को निकाल लेना चाहिए। जैसे कि आप क्वेश्चन दिखाएंगे एक बार दोबारा कि एक टीचर है जो कि अपनी कक्षा में लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण बच्चों को बैठने के लिए पूरी कक्षा में कहीं बैठने की अनुमति देता है। तो कुछ विद्यार्थी हैं जो कि समूह के साथ बैठते हैं और समूह चर्चा करते हैं, और कुछ विद्यार्थी हैं कि वो चुपचाप बैठकर अपना पढ़ते रहते हैं। तो यह किसी एक अभिभावक को यह बात पसंद नहीं आती है। तो इससे निपटने के लिए टीचर को क्या करना चाहिए, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया। जैसे कि हम बात करते हैं कि यदि एक अध्यापक अपने लोकतांत्रिक स्वभाव के कारण विद्यार्थियों को पूरी कक्षा में बैठने के लिए शिक्षार्थियों को अनुमति देता है तो इससे छात्रों में अनजाने भय की समाप्ति होती है और छात्र अपने साथी छात्रों के साथ बैठकर सामूहिक चर्चा, पठन आदि कार्य में लीन दिखेंगे। हो सकता है इससे छात्रों को कुछ अधिक स्वतंत्रता मिल जाए जिससे उनके बिगड़ने की संभावना है, किंतु इस स्थिति में अभिभावक को शिक्षक पर विश्वास व्यक्त करना चाहिए और शिक्षक के साथ समस्या पर चर्चा करनी चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर जो हो जाएगा वो है हमारा थर्ड।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया? फर्स्ट ऑप्शन है गेस्टाल्टवादी सिद्धांत, सेकंड है पावलोव, थर्ड है जिन प्याजे, फोर्थ है वाइगोत्स्की। तो क्वेश्चन बोला है कि सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया। तो बात करते हैं यहाँ पे कि अंतर्दृष्टि सिद्धांत या अर्थात सूझबूझ के द्वारा सीखने का सिद्धांत गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिकों ने की देन है। वैज्ञानिकों ने बर्दीमर, कोलवर, कोफ्ता और लेविन के नाम से जोड़ा जाता है, देखा जाता है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट, कोहलबर्ग द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? फर्स्ट ऑप्शन है किशोरावस्था, सेकंड है प्रौढ़ावस्था, थर्ड है पूर्व बाल्यावस्था, फोर्थ है बाल्यावस्था। तो क्वेश्चन बोला है कि किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं या हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं किशोरावस्था में 12 से 18 वर्ष की होती है, जो कि किसी व्यक्ति के बाल्यावस्था और प्रौढ़ावस्था के बीच का विकास समायोजन की वह अवस्था है जिसमें परिवर्तन की क्रांतिकारी प्रक्रिया हो जाती है। इस अवस्था में व्यक्ति अपने समवयस्क समूह का सक्रिय सदस्य बन जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा फर्स्ट, किशोरावस्था। टिक कर देंगे यहाँ पे, किशोरावस्था हो जाएगा। लगता है यहाँ पे एक क्वेश्चन मिस हो गया 19 वाला, दोबारा देखेंगे उसे दोबारा से। हाँ मिस हो गया था यहाँ पे क्वेश्चन, देखते हैं 19 का। बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई है। फर्स्ट ऑप्शन है कोहलबर्ग द्वारा, सेकंड है इरेक्शन द्वारा, थर्ड है स्किनर द्वारा, फोर्थ है प्याजे द्वारा। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि बच्चों के बौद्धिक विकास की चार अवस्थाएं जो विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान की गई वो किसके द्वारा की गई है। तो इसके पे बात करती है बच्चों के बौद्धिक विकास की जो चार अवस्थाएं पहचान की गई है वो मनोवैज्ञानिक प्याजे के द्वारा की गई है। इन्होंने चार अवस्थाओं में से बांटा है। तो आंसर है करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 20वां क्वेश्चन हमने पहले देख लिया था, कोई नहीं। 21वां क्वेश्चन देखते हैं, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को भूमिका निभानी चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है नकारात्मक, सेकंड है अग्रमुखी, थर्ड है सहानुभूतिपूर्ण, फोर्थ है तटस्थ। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन हो जा रहा है कि बच्चों के या बच्चों की सीखने की प्रक्रिया माता पिता को किस प्रकार की भूमिका निभानी चाहिए, क्वेश्चन इस प्रकार से है। तो जैसे कि बात करती है माता पिता को बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में अग्रमुखी भूमिका निभानी चाहिए। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ में दोस्तों के साथ शेयर करें।
विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? फर्स्ट ऑप्शन है अंतर संबंध का सिद्धांत है, सेकंड है निरंतरता का सिद्धांत है, थर्ड है एकीकरण का सिद्धांत है, फोर्थ है अंतःक्रिया का सिद्धांत है। जैसे क्वेश्चन बोला गया कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह किसका या किससे संबंधित विचार है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे विकास एक सतत प्रक्रिया है, इसे कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया कहा जा सकता है, यह निरंतर सिद्धांत से संबंधित है। तो आंसर करेक्ट होगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह कौन सा स्थान है जहां बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है खेल का मैदान, सेकंड है विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण, थर्ड है सभागार, फोर्थ है घर। तो क्वेश्चन बोला है कि वह कौन सा स्थान है जहां पर बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। तो उसके बात करते हैं यहाँ पर खेल के मैदान का संबंध बच्चों के शारीरिक विकास एवं सामाजिक विकास से, सभागार का संबंध बच्चों के भाषाई एवं मानसिक विकास से, और घर का संबंध जो होता है वो सम्यक विकास व सामाजिक विकास से है। तो यहाँ पे बात करते हैं विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण का संबंध जो होता है वो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास से होता है। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर करेक्ट होगा वो हमारा हो जाएगा सेकंड, विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण से आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है, सेकंड है वह जो प्रभावपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है, थर्ड है वह जो अमूर्त रूप से सोचता रहता है, फोर्थ है वह जो नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर सकता है। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि वह कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है, नहीं है क्वेश्चन पूछा गया तो नहीं में आंसर देना हमें। तो बात करेंगे यहाँ पे बुद्धिमान बच्चा प्रभावपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है और वह अमूर्त रूप से भी सोचता है, नए परिवेश में स्वयं को समायोजित कर लेता है, निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता को बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं कहा जा सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा फर्स्ट हो जाएगा, वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रटने की क्षमता रखता है। तो यही नहीं हमारा लक्षण है। तो आंसर देखते हैं, क्वेश्चन देखेंगे अगला।
को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है कक्षा में अधिकतम उपस्थिति, सेकंड है शिक्षक द्वारा दिया गया उपचारात्मक कार्य, थर्ड है विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना, फोर्थ है कक्षा में एकदम खामोशी। तो क्वेश्चन बोला रहा है कि किसके एक अभिप्रेरणा प्रशिक्षण संकेत माना जाता है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो बात करते हैं यहाँ पे अभिप्रेरणा विद्यार्थियों में पढ़ाई गई और अन्य कार्यों के लिए रुचि पैदा करने वाला होता है और उनमें जोश भरने की कला है। यदि छात्र अध्यापक से प्रश्न पूछते हैं तो यह अभिप्रेरित शिक्षण का संकेत है, क्योंकि छात्रों द्वारा प्रश्न पूछना, अपनी जिज्ञासा शांत करना अभिप्रेरणा का एक उदाहरण है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा थर्ड, विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं के साथ संबंध नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे सामाजिक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता, सेकंड है संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, थर्ड है शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना, फोर्थ है सानिध्य या संगीत की आवश्यकता। तो क्वेश्चन बोला रहा है कि बच्चे की या कौन सा बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक आवश्यकता से संबंध नहीं है। तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, उसी का अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो जैसे बात करते हैं यहाँ पर कि शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का नियमित रूप से बाहर निकालना का संबंध बच्चे की शारीरिक आवश्यकता से है। तो जैसे कि यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा थर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं एहतियात में। मन का मनचित्रण संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन है बोझ या समझ बढ़ाने की तकनीक से, सेकंड है साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, थर्ड है मन का चित्र बनाने से, फोर्थ है मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। जैसे कि क्वेश्चन बोला कि मन का मानचित्रण से संबंधित है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे बात करते हैं यहाँ पे मन का मानचित्रण मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से संबंधित होता है। तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्या को संबोधित करने का सबसे बेहतर तरीका है। फर्स्ट ऑप्शन है अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना, सेकंड है महंगी और चमकदार सहायक सामग्री का प्रयोग करना, थर्ड है सरल और रोचक सहायक सामग्री का प्रयोग करना, फोर्थ है कहानी कथन पद्धति का प्रयोग करना। जैसे क्वेश्चन बोला कि विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों को सीखने की संबंधित समस्याओं को संबोधित करने का बेहतर तरीका क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पर शिक्षा का उद्देश्य बालक का सर्वांगीण विकास करना होता है। शिक्षा की प्रक्रिया के दौरान छात्रों को कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने और उन्हें दूर करने का सबसे बेहतर तरीका अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट, अक्षमता के अनुरूप विभिन्न शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करना, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं हथियार में। प्याजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना प्रारंभ कर देता है? फर्स्ट ऑप्शन है मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था 7 से 11 वर्ष। सेकंड है औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था 11 वर्ष से ऊपर। थर्ड है संवेदी प्रेरक अवस्था जन्म से 2 वर्ष। फोर्थ है पूर्व संज्ञानात्मक अवस्था 2 वर्ष से 7 वर्ष। तो जैसे कि क्वेश्चन बोला है कि प्याजे के अनुसार कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं को विषय में तार्किक चिंतन करना प्रारंभ कर देता है या आरंभ कर देता है। तो जैसे कि हम बात करते हैं प्याजे के अनुसार 11 वर्ष या उससे ऊपर की अवस्था औपचारिक संज्ञानात्मक अवस्था है जिसमें बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन प्रारंभ करना या शुरू कर देता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा हमारा औपचारिक संज्ञा अवस्था 11 वर्ष से ऊपर, सेकंड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा विद्यार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है? फर्स्ट ऑप्शन है अच्छी शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए शिक्षार्थियों का शिक्षण। सेकंड है प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने एवं प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। थर्ड है विद्यालय जीवन के प्रारंभ से उपलब्धि के लक्ष्यों पर बल देना। फोर्थ है परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए शिक्षार्थियों की कोचिंग करना। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि कौन शिक्षा या कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है। जैसे कि यहाँ पे बात करते हैं प्याजे की सृजनात्मक ऐसी प्रक्रिया है जिसके जरिए एक छात्र के भीतर छिपी प्रतिभा सामने आ जाती है। यह कई बार छात्र कक्षा में अध्यापक द्वारा पूछे गए प्रश्नों का जवाब जानते हुए जवाब देने से संकोच करता है, पर कई बार मन में प्रश्न उठने पर भी मौन रहता है। सृजनात्मकता ही वह गुण है जो प्रत्येक विद्यार्थी या शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभा का पोषण करना या करने एवं प्रश्न करने अथवा जवाब देने का अवसर उपलब्ध कराती है। इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा सेकंड हो जाएगा, प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभा का पोषण करने एवं प्रश्न करने की अवसर उपलब्ध कराना। तो आंसर हमारा सेकंड हो जाएगा। दोस्तों हमारा सेशन यहीं पर समाप्त होता है।
वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिसके माध्यम से नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। हम आप वीडियो जो कि डालते हैं वो 5 बजे के आसपास डालते हैं, सॉरी 5 बजे डालते हैं करेक्ट, मगर किसी कारणवश अगर टेक्निकल प्रॉब्लम आती है, थोड़ा वीडियो लेट हो जाती है, तो 5 बजे हमारी साइकोलॉजी की वीडियो मिलती रहेंगी। और भी हमारी वीडियो पड़ी हुई है, जैसे कि इन्वायरमेंट साइकोलॉजी की पड़ी हुई है, या CDB की पड़ी हुई है, हिंदी की पड़ी हुई है, मैथ पेडोलॉजी की पड़ी हुई है, तो आप सारी वीडियो जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और उन्हें पढ़ सकते हैं। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।